दुनिया के तागतवर देशों के तागतवर नेताओं ने नया साल खूब धुमधाम से मनाया और सभी तागतवर नेताओं ने कुरोना से लड़ने और देश की तरक्की के लिए रैजुलिशन भी सैट किय required लेकिन पूरी दुनिया में सिर्फ एक इंसान ने हरकम मचा दिया जिसने पहले तो नए साल की शुरुआत 4000 किलोमीटर बाली परमाडू बालिस्टिक मिसाइल को दाक कर की और अब 2023 के लिए ऐसा संकल्ब ले लिया जिसको जानकर पूरी दुनिया हैरान है दरसल ये इनसान नौर्थ कोरिया का ताना साग की मुन जों और नए साल पर संकल्ब लेते हुए कहा है कि नौर्थ कोरिया की सुरक्षा के लिए मिलिटरी पावर में बढ़ोत्री करने के साथ साथ पूरे साल एक से बढ़कर एक खतरनाक परमारू हतियार बनाए जाएंगे और दुनिया के होस्तों तब उड़ गे जब नौर्थ कोरिया ने सीधे तोर पर रसिया को ही ओबर टेक कर दिया और दुनिया की सबसे खतरनाक इंटर कॉंटिनेंटल वालिस्टिक मिसाइल बनाने का संकल्प ले लिया आपको बताते कि इस श्यमें दुनिया की सबसे खतरनाक आईशी बियम हाईपरशोनिक मिसाइल जसिया के ही पास है जिसका नाम सलमट मिसाइल है